स्वागत है दोस्तों आपका हमारे चैनल Dhakad Online Study में। दोस्तों इस वीडियो में हम भूगोल के 25 महत्वपूर्ण प्रश्नों को पढ़ने वाले हैं और अगर आप जीके पढ़ते हो तो इनमें से 15 का सही जवाब देकर बताइएगा। अभी पढ़ लो वरना एग्जाम में जो है आपको पछताना पड़ेगा। बहुत ही इम्पोर्टेंट geography के क्वेश्चन हैं ये, और ये जो क्वेश्चन है SSC, GD, RRB, NTPC, SSC, UPSC, bank और ऑल एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो शुरू करते हैं वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर दे। पहला प्रश्न है, रबड़ किस प्राकृतिक प्रदेश की उपज है? तो रबड़ जो है वो विषुवतीय प्रदेश की उपज है। विषुवतीय प्रदेश जो है उनके अंदर रबड़ की पैदावार सबसे ज़्यादा होती है, जैसे इंडोनेशिया, मलेशिया, ये देश इस विषुवतीय प्रदेश देश में आते हैं। दूसरा प्रश्न है, दक्षिणी अमेरिका का मध्य चिली किसका उदाहरण है? दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप का जो मध्य चिली वाला क्षेत्र है, जो तांबे के लिए प्रसिद्ध है, ये भूमध्य सागरीय प्रदेश का जो है उदाहरण है। भूमध्य सागरीय प्रदेश यानी कि भूमध्य रेखा जो है इसके मध्य में से होकर गुजरती है, इसलिए ये भूमध्य सागरीय प्रदेश का उदाहरण है। तीसरा प्रश्न है, भूगोल का जनक किसे कहा जाता है? तो भूगोल का जो जनक है वो इरेटोस्थेनीज को जो है कहा जाता है। चौथा प्रश्न है, भूगोल के लिए ज्योग्राफिका शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? तो भूगोल के लिए ज्योग्राफी का शब्द का प्रयोग इरेटोस्थेनीज ने ही किया था। पांचवा प्रश्न है, विश्व का सर्वाधिक शुष्क स्थल कौन सा है? तो विश्व का सर्वाधिक शुष्क स्थल जो है वो अटाकामा है, और अटाकामा जो है वो मरुस्थल ही है। तो अटाकामा मरुस्थल जो है विश्व का सर्वाधिक शुष्क स्थान होगा। उसके बाद छठा प्रश्न है, सूर्य और पृथ्वी के मध्य न्यूनतम दूरी होती है। न्यूनतम दूरी जो है वो 3 जनवरी को होती है, जिसे हम अपसौर बोलते हैं। उसके बाद अगला प्रश्न है सातवां, पृथ्वी को उसके काल्पनिक अक्ष पर घूमने को क्या कहते हैं? पृथ्वी के अपने अक्ष पर घूमने को जो है वो घूर्णन कहते हैं, तथा सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने को परिक्रमण कहते हैं। ये दोनों चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, अपने अक्ष पर घूमना घूर्णन और सूर्य के चारों ओर घूमना परिक्रमण काल। आठवां प्रश्न है, पृथ्वी तथा सूर्य के मध्य सर्वाधिक दूरी किसके दौरान होती है? तो सर्वाधिक दूरी आपको बताया अभी 3 जनवरी को होती है, और अपसौर, अपसौर यानी पृथ्वी और सूर्य के बीच जो है सर्वाधिक दूरी होती है। उपसौर पृथ्वी और सूर्य के मध्य सबसे कम यानी न्यूनतम दूरी जो होती है वो 22 सितंबर को होती है।
अगला प्रश्न है नौवां, सूर्य के चारों ओर घूमने वाले खगोलीय पिंड क्या कहलाते हैं? तो सूर्य के चारों ओर घूमने वाले खगोलीय पिंड जो है वो ग्रह कहलाते हैं और ग्रह के चारों ओर जो खगोलीय पिंड घूमते हैं उनको हम उपग्रह कहते हैं, जिसे पृथ्वी का उपग्रह चंद्रमा है। दसवां प्रश्न है, भूलोक भूतल का अध्ययन है ऐसा किसने कहा था? तो भूलोक भूतल का अध्ययन है ऐसा कांट ने कहा था। ग्यारहवां प्रश्न है, सौर मंडल में कुल कितने ग्रह हैं? तो सौर मंडल में कुल आठ ग्रह हैं। पहले नौ ग्रह होते थे, तो प्लूटो को जो है ग्रहों की दर्जे दर्जा से इसको समाप्त कर दिया, तो अब आठ ग्रह है। बारहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस महासागर को छिपता हुआ महासागर कहा जाता है? तो आर्कटिक जो महासागर है उसको हम छिपता हुआ महासागर कहते हैं, क्योंकि ये सभी ओर से जो है महाद्वीपों से घिरा हुआ है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, अफ्रीका महाद्वीप में सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश कौन सा है? तो अफ्रीका महाद्वीप में सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश नाइजीरिया है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, जनसंख्या वृद्धि का सर्वाधिक प्रतिशत जिस महाद्वीप के देशों में देखा गया है वह कौन सा है? तो एशिया महाद्वीप में जो है सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, मानसूनी प्रदेशों में सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है? तो मानसूनी प्रदेशों में सर्वाधिक वर्षा पूर्वोत्तर भारत में होती है और सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान मानसीराम जो मेघालय में स्थित है वो भारत के पूर्व में ही स्थित है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, दक्षिणी एशिया का सबसे घना बसा देश कौन सा है? तो दक्षिणी एशिया का सबसे घना बसा जो देश है वो बांग्लादेश आता है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, ग्रहों की गति का नियम प्रतिपादित किसने किया? तो ग्रहों की गति का जो नियम है वो केपलर ने जो है प्रतिपादित किया था। क्वेश्चन नंबर एटीन है, हमारा वायुमंडल कितनी परतों में बटा हुआ है? तो हमारा वायुमंडल जो है पांच परतों में बटा है, जिसके अंदर पहली जो परत है जो पृथ्वी के पास है वो क्षोभमंडल है और सबसे आखिरी जो परत है वो है बहिर्मंडल। उन्नीसवां प्रश्न है, ओजोन परत क्या अवशोषित करता है? तो ओजोन परत यानी ओजोन का जो फॉर्मूला होता है वो ओ थ्री होता है और ये सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को जो है अवशोषित करता है, उनसे हमारी रक्षा करता है। और अंटार्कटिका जो महाद्वीप है उसमें जो है ओजोन परत में छिद्र हो रहा है। बीसवां क्वेश्चन है, पृथ्वी से ऊपर के चार क्षेत्रों में से सबसे कम ऊंचाई किसकी है? तो सबसे कम ऊंचाई वाला जो क्षेत्र है या मंडल है वो ट्रोपोस्फीयर है।
इक्कीसवां प्रश्न है, वायु की क्षैतिज गति से होने वाले ऊष्मा के अंतरण को क्या कहते हैं? तो वायु की क्षैतिज गति से जो ऊष्मा का ह्रास होता है या अंतरण होता है उसे अभिवहन कहते हैं। बाईसवां प्रश्न है, किस क्षेत्र में अधिकांश मौसम संबंधित गतिविधियां होती है? तो मौसम संबंधित जो गतिविधियां हैं वो पृथ्वी के सबसे निचले मंडल यानी क्षोभ मंडल में होती हैं। वर्षा और भूकंप, वर्षा, चक्रवात, ये सभी जो है वो क्षोभ मंडल के अंदर होते हैं। तेईसवां प्रश्न है, पृथ्वी के वायुमंडल का सर्वाधिक घनत्व कहाँ पर होता है? तो पृथ्वी के वायुमंडल का सर्वाधिक घनत्व जो है वो क्षोभ मंडल में होता है। चौबीसवां प्रश्न है, विश्व के किस महाद्वीप में भारत, चीन तथा जापान स्थित हैं? तो भारत, चीन तथा जापान जो है वो एशिया महाद्वीप में स्थित है, जो विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है। पच्चीसवां और अंतिम प्रश्न है, संपूर्ण पृथ्वी पर दिन और रात कब बराबर होते हैं? तो विषुव के दिन जो है संपूर्ण पृथ्वी पर दिन रात बराबर होते हैं। जब सूर्य की किरणें जो है वो विषुवत रेखा पर जो है सीधी पड़ती हैं, तब संपूर्ण पृथ्वी पर जो है दिन रात बराबर होते हैं, यानी विषुव के दिन। तो दोस्तों ये थे भूगोल के 25 महत्वपूर्ण प्रश्न। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, इसी प्रकार के महत्वपूर्ण प्रश्नों के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कर दें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।